Kapil Sibal ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया है और आज समाजवादी पार्टी से बतौर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर Rajya Sabha का फॉर्म भरा है, जिसमें समाजवादी पार्टी ने उन्हें सपोर्ट दिया है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है शंकर सिंह वाघेला, जो G-23 में Kapil Sibal के साथ थे। सर, ये बताइए कि आज जिस तरीके से इस्तीफा आया है और Rajya Sabha का फॉर्म भरा, आपकी क्या Kapil Sibal से कोई बातचीत हुई? क्या उनके दिमाग में क्या चल रहा है? कांग्रेस को क्यों छोड़ रहे हैं नेता?
देखिए, Kapil Sibal ने कांग्रेस अपने आप छोड़ी ऐसा नहीं है। G-23 में सबसे ज्यादा सिस्टम से खिलाफ कपिल जी थे, बाकी सब भी थे, सबको कांग्रेस चले इसमें इंटरेस्ट था, लेकिन पर्टिकुलर जो लीडरशिप है इसमें इनका रिजर्वेशन था। मैं अखिलेश यादव की समझदारी पर इनको धन्यवाद देता हूं कि इन्होंने कपिल जी को independent candidate with the support of Sapa Rajya Sabha में जो भेजने का तय किया है तो अच्छी बात है। और कपिल जी ने भी कांग्रेस के खिलाफ कुछ नहीं कहा है, फॉर्मेलिटी के हिसाब से पार्टी में रिजाइन करना चाहिए इसलिए इन्होंने रिजाइन कर दिया। रिजाइन करने के बाद पब्लिक में न कांग्रेस ने कहा कि ही रिजाइन, न कपिल जी ने कहीं कहा कि भाई मैंने रिजाइन कर दिया है। टेक्निकली कोई पार्टी के मेंबर आप रख नहीं सकते, क्योंकि पार्टी में रहना है तो पार्टी की डिसिप्लिन में रहना चाहिए। इसलिए इंडिपेंडेंट आवाज व्यक्त करने के लिए Rajya Sabha में जो सिलेक्शन इनका हुआ, और खुशी से इन्होंने आजम खान का भी धन्यवाद व्यक्त किया कि भाई इनका भी मैं आभारी हूँ। इसलिए कपिल जी का स्टैंड जो है वो सही स्टैंड है। Rajya Sabha में ऐसे इंटेलिजेंट लोग जो दिमाग से सोचते हैं, पब्लिक का सोचते हैं, पार्टी से परे बनकर सोचते हैं, इनकी उपस्थिति Rajya Sabha में, लोकसभा में जरूरी है।
सर, लेकिन पिछले जब से चिंतन शिविर खत्म हुई है उदयपुर में कांग्रेस की, अब तक तीन बड़े नेताओं ने कांग्रेस को छोड़ दिया है। क्या लगता है क्या वजह है कांग्रेस छोड़ने की नेताओं के जरिए, और क्या और कोई नेता है जो कांग्रेस छोड़ने की लाइन में? G-23 में आप भी गए थे।
G-23 में तो अभी कोई नहीं है जो छोड़कर अलग जाए। सबने कहा कि हम कांग्रेस में है, कांग्रेस में रहेंगे। लीडरशिप के थोड़ा रिजर्वेशन था मैडम गांधी के बारे में नहीं, लेकिन राहुल जी के बारे में। वो छोड़कर कोई बीजेपी में जाने वाला ऐसा नहीं है। पंजाब में जो जाखड़ जी ने छोड़ा वो इनकी अपनी कंपल्सन होगा, जो भी होगा। मैं समझता हूँ कि पार्टी के हिसाब से वहाँ पार्टी छोटी बन गई असेंबली के इलेक्शन के बाद। और बाकी जो कपिल जी ने छोड़ा वो पार्टी छोड़ी ऐसा नहीं कह सकते। कांग्रेस के पास ऐसी कोई सीट नहीं है अभी कि वो Kapil Sibal को ऑफर करेगा आइए हम कांग्रेस की ओर से आप Rajya Sabha में जाइए। और Rajya Sabha में भेजने के लिए तो मैडम गांधी का आखिरी लफ्ज होता है, उसमें पैसे कंसिडरेशन नहीं होता है, काम की उपयोगिता, वर्कर की उपयोगिता, वो कंसिडरेशन होता है। इसलिए इनको लगा होगा कि Kapil Sibal को हम एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। Kapil Sibal जी को ऐसा लगा होगा कि Rajya Sabha में रहना मेरा जरूरी है। तो जो राम जेठमलानी जी थे वो तो जनसंघ से पुराने लीडर थे, बीजेपी के भी सीनियर लीडर थे, अडवाणी जी से भी सीनियर थे। इन्होंने बीजेपी से Rajya Sabha में, शिवसेना से Rajya Sabha में, लालू जी की आरजेडी से भी Rajya Sabha में, इसलिए वो Rajya Sabha में जाना इसका मतलब कि अपने उसूलों से कोई कॉम्प्रोमाइज करता है ऐसा नहीं है। पब्लिक की आवाज व्यक्त करने के लिए और एक डेजिग्नेशन के हिसाब के I am member Rajya Sabha, I am something, I am there, I am a senior citizen, ये भी चीज होती है, इसका भी एक अपना एक, एक रुतबा होता है। मैं समझता हूँ कि कपिल जी का स्टैंड सही स्टैंड है।
लेकिन बाबू, लोग कांग्रेस क्यों छोड़ रहे हैं, नेता क्यों कांग्रेस छोड़ रहे हैं, आपको क्या लग रहा है?
देखिए, कांग्रेस अपने आप कोई नहीं छोड़ता है। कांग्रेस पार्टी को जो जानते हैं वो मैं समझता हूँ कि मैं तो 20-22 साल उसमें रहा। आप कुछ करे न करे तो पार्टी बहुत चिंता, वहाँ ह्यूमन टच, मानव, मानवीय स्पर्श मैं कहता हूँ, ह्यूमन टच की कमी है। कोई भी संगठन वो जिंदा होता है, मुर्दा नहीं होता है। और जिंदा कोई भी चीज हो वो मानवीय स्पर्श, ह्यूमन टच की अपेक्षा अपने आप को रखते हैं कि कोई हमको पूछे। जैसे मैंने पब्लिक ही कहा था कि मैं कांग्रेस छोड़ने जा रहा हूँ, किसी ने फोन भी नहीं किया कि भाई आप कांग्रेस मत छोड़िए। कोई कहता तो हो सकता है हम न छोड़े, लेकिन ये, ये वही कमी है। कोई जाकर बुलाए कि क्यों आप पार्टी छोड़ते हैं, वो कमी है। और लीडर को मिलने के लिए दिनों तक इंतजार करना, मैं समझता हूँ कि वो लीडर के लिए भी ठीक नहीं है और इसके लिए फोन करता है वो पार्टी वर्कर के लिए भी ठीक नहीं है। ये जिंदा संगठन होता है, जिंदे संगठन में संवाद जिंदा होना चाहिए। संवाद की कमी पार्टी छोड़ने में मजबूरी बन जाती है।
राहुल की, राहुल गांधी की लीडरशिप से दिक्कत होती है कांग्रेस के नेताओं को, कहीं ना कहीं वो जो अटैचमेंट दूसरे नेताओं के साथ होना चाहिए वो नहीं होता है।
देखिए, पब्लिक लाइफ में आना है तो खुद को तय करना चाहिए। कोई तय करता है कि आप पब्लिक लाइफ में आइए। राहुल जी के बारे में हो सकता है कि जो हुआ राजीव गांधी का और जो उससे कंपलसरी पब्लिक लाइफ में आना पड़ा। पब्लिक लाइफ में आने के बाद ही is a straight forward guy, उसके दिमाग में कभी गंदी राजनीति है नहीं। वो मैं कह फिजिकली फिट, मेंटली फिट, वो आज की राजनीति है उससे वो परे है। लेकिन नेता का मतलब होता है कि आप नेता है who lead the people, who lead the party, तो उसमें पार्टी की अपेक्षा होती है आपके पास। आप आए, आपको मिलिए, सबसे बात करिए। अगर आप मिलेंगे नहीं तो मालूम कैसे पड़ेगा आपको पार्टी क्या कर रही है, लोगों में क्या प्रॉब्लम है। तो मिलना जुलना 24 घंटे में 18 घंटा पब्लिक के बीच जिसमें जाना चाहिए, that is public life. आपकी प्राइवेट लाइफ इसमें नहीं होती है, और प्राइवेट लाइफ होती है तो फिर पब्लिक लाइफ छोड़ देनी चाहिए।
इसीलिए नेता छोड़ रहे हैं कांग्रेस।
ये भी एक वजह है। अगर दिनों तक कोई टेलीफोन करेगा अपॉइंटमेंट के लिए और सामने से टेलीफोन भी नहीं जाएगा कि हाँ क्या काम था, आप टेलीफोन पर भी बात नहीं कर सकते, ऐसा मैं नहीं समझता। इसका मतलब कि you are avoiding the leader. जो दू, दूसरा वर्कर है उसको आप अवॉइड करते, बीइंग अ लीडर आप अवॉइड करते उसको। कम से कम फोन पर तो पूछिए कि आपका फोन था, मिलने के लिए बोला है, मैं मिल नहीं सकता, दो दिन के बाद मिलूंगा, बताइए क्या बात थी। आप टेलीफोन पर गेम खेल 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 सकते हैं, लेकिन अपने कार्यकर्ता से डायलॉग नहीं कर सकते। तो लीडर का मतलब नहीं है। लीडर का मतलब कि सबको अवेलेबल होना चाहिए। आधी रात को भी कोई फोन करे तो सीरियस मामला है तो उसको जवाब देना चाहिए, don't worry, I am there, I am with you, party is with you, go ahead. ऐसा वो कमी है अभी।
लोग ये कहते हैं कांग्रेस को आत्मचिंतन करने की जरूरत है।
देखिए, वो तो आत्मचिंतन तो किया उदयपुर में। देखिए, क्रियाकांड जो होता है, जैसे कोई ब्राह्मण होते हैं, हमको यहाँ चांदला करते हैं, इस कपड़ा धागा बांध, क्यों? एक विधि फॉर्मेलिटी है। तो कांग्रेस की जो चिंतन शिविर थी वो क्रियाकांड था, कर्मकांड था, निकलना कुछ नहीं है इसमें। निकलने के लिए अलग सिस्टम होती है, अलग सिस्टम के लिए अलग लोग होने चाहिए और पावर डिसेंट्रलाइज होना चाहिए। पावर सेंट्रलाइज होने से बहुत नुकसान होता है, जो आज कांग्रेस में हो रहा है। अहमद भाई थे, सबकी सुनते थे, मैडम तक बात पहुंचाते थे और रास्ता निकालते थे। वो रास्ता बंद हो गया है। वो वो जो खाना पूर्ति है अभी तक नहीं हुई। मैं समझता हूं कि अगर जल्दी कोई आदमी सही जगह पर बैठा नहीं जाएगा, और भी लोग पार्टी छोड़ देंगे, क्योंकि हर एक को अपेक्षा होती है मेरी बात सुनिए, और हर एक को अपना स्वार्थ नहीं होता है। Rajya Sabha में तो ढाई सौ सीटें कितनी है, आपके वर्कर तो ज्यादा है। लोकसभा में साढ़े सात सौ सीट, पांच सौ सीटें हैं, आपके वर्कर तो दो हजार है। असेंबली में दो सौ सीटें है, आपके तो दो हजार। मतलब हर वर्कर एमएलए एमपी बनने आता है। ये ये बात निकाल देनी चाहिए। हाईकमान कोई भी पार्टी का हो, सब लोग अपने हिसाब से आइडियोलॉजिकली या पब्लिक लाइफ में आते हैं, अपने हिसाब से आते हैं। सब कुछ कोई बनने के लिए आते हैं ऐसा नहीं है। ये दिमाग में जो इंप्रेशन होती है हर एक को Rajya Sabha में जाना है, लोकसभा में जाना है, एमपी एमएलए बनना है, चेयरमैन बनना है, नहीं। और ये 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 अभी कांग्रेस के सीनियर लीडर नेताओं के दिमाग में ये है कि लोग कुछ बनने के लिए आते हैं। Rajya Sabha कहाँ से दे रहे, बोला ये बोले कि नहीं है भाई, Rajya Sabha ला रही है तो आइए आपके स्टेट में लाइए एमएलए बनिए आप, आप Rajya Sabha के मेंबर। ये होना चाहिए, निगलेक्ट रास्ता नहीं है।
चलिए, ये थे Shankersinh Vaghela जी, जिनका कहना है कि Congress पार्टी के अंदर सुनने वाला नहीं है और जो लोगों की समस्या है, कांग्रेस के नेताओं की जो समस्या है, उसे कोई भी सुनकर उसका जो जवाब देना चाहिए उस तरीके का जवाब नहीं देते हैं। कैमरामैन उज्जवल के साथ गोपी घांगर, गांधीनगर, Aaj Tak.